माववादियों से कथित संबंध के मामले में बरी किये गए दिल्ली विश्वविद्यालय के पूर्व प्रोफेसर जियन साइबाबा नागपुर की सेंट्रल जेल से गुरुवार को बाहर आ गए हैं। पांच मार्च को बॉंबे हाई कोर्ट की नागपुर बेंच ने जियन साइबाबा, हेम मिश्रा, महेश तिर्की, विजय तिर्की, नारायन सांगलिकर, प्रशांत राही और पांडु नरोट अब इस दुनिया में नहीं को भरी किया था। जियन साइबाबा ने मीडिया कर्मियों से कहा, मेरा स्वास्थ बेहत खराब है, मैं बात नहीं कर सकता, पहले मुझे इलाज करवाना होगा, तब ही मैं बोलने के लायक हो पाऊंगा। प्रशांत ऑल शाइब कर जाइब और नहीं करें होगा। तब ही मैं बात नहीं करुशन करें होगा।